हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल knowledge FataFat में। तो दोस्तों, इस वीडियो में कंप्लीट बात करने वाले हैं यूपी स्कॉलरशिप स्टेटस 2020-21 बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, इस वीडियो में कंप्लीट हम बात करेंगे कि आप अपने यूपी स्कॉलरशिप का स्टेटस कहां से कैसे चेक कर सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारे छात्र ये कमेंट करके पूछ रहे हैं कि सर अभी तक हमारा यूपी स्कॉलरशिप का स्टेटस शो नहीं हो रहा है, तो हम कैसे देखें। तो इस वीडियो में कंप्लीट बात करेंगे कि किन किन छात्रों का स्टेटस शो हो रहा है, बाकी जिन जिन छात्रों का स्टेटस अभी तक शो नहीं हो रहा है आखिरकार उनका स्टेटस कब से पूरी तरह से सोना स्टार्ट हो जाएगा। और ये भी आपको बताएंगे कि आप अपना स्कॉलरशिप के फॉर्म कैसे देख सकते हैं। अगर आपका स्टेटस शो हो रहा है तो आप आसानी से कैसे चेक कर सकते हैं कि आपका स्कॉलरशिप का फॉर्म डिस्ट्रिक्ट लेवल से, कॉलेज लेवल से वेरीफाई हुआ है कि नहीं हुआ है। आपको पता होगा जब आपका फॉर्म डिस्ट्रिक्ट लेवल से वेरीफाई हो जाता है तो आपकी स्कॉलरशिप आपके खाते में आना स्टार्ट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, इसके साथ ही एक आपको और गुड न्यूज़ देनी है, वो ये है कि बहुत सारे छात्रों की स्कॉलरशिप उनके पीएफएमएस पर अंडर प्रोसेसिंग में सोना स्टार्ट हो गई है। तो किन किन छात्रों की स्कॉलरशिप उनके खाते में आना स्टार्ट हो गई, इसके बारे में हम कंप्लीट बात करेंगे। मतलब आपको दो दो न्यूज़ देनी है, किन किन छात्रों का स्टेटस शो हो रहा है, वो अपना स्टेटस कहाँ से चेक कर सकते हैं, और जिन छात्रों का नहीं शो हो रहा है आखिरकार क्यों नहीं शो हो रहा है, उनका कब तक शो होगा, और जिनकी स्कॉलरशिप आना स्टार्ट हो गई जिन जिन छात्रों की, वे अपना स्कॉलरशिप कहाँ से चेक कर सकते हैं, पूरा डिटेल में हम ए टू जेड बात करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हो तो यार चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सिंपली आपको अपने यूपी स्कॉलरशिप का स्टेटस और पीएफएमएस का स्टेटस दोनों को चेक करने के लिए सरकारी जॉब फाइंड डॉट कॉम क्रोम पर सर्च कर लेना है। आप पहले वाले आइकन पर क्लिक कर देंगे तो आप यहां पर पहुंच जाएंगे। तो आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपको दिखाई देगा यूपी स्कॉलरशिप स्टेटस 2020-21, check scholarship status bank PFMS, UP free coaching apply online. तो आपको कुछ नहीं करना है, बीच में जो दिखाई दे रहा है सेकेंड वाला check scholarship status bank PFMS, simply इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स, आप फिर से एक नए इंटरफेस पर पहुंच जाएंगे। यहाँ पर स्क्रॉल करते हुए नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आप देखिए यूपी स्कॉलरशिप से रिलेटेड कोई भी अपडेट होगी आपको मिल जाएगी। आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है। यहाँ पर आप देखिए चेक स्कॉलरशिप स्टेटस 2020-21, यहाँ ऊपर देखिए पहली लिंक है check scholarship status with bank account number. आप यहाँ पर क्लिक here पर क्लिक करके अपना अकाउंट नंबर डाल के, बैंक का नेम डाल के, कैप्चा फिल करके अपनी स्कॉलरशिप चेक कर सकते हैं कि आपकी स्कॉलरशिप आई है कि नहीं आई है। फिलहाल मैं आपको बता दूं, अभी सिर्फ एससी वालों की स्कॉलरशिप आई है, ओबीसी जनरल वालों की नहीं आई है। तो आप यहां से जाके चेक कर सकते हैं एससी के कैंडिडेट। अब मैं बात करूं स्कॉलरशिप स्टेटस के बारे में, तो अभी मैं आपको क्लियर बता दूं, जो बहुत सारे छात्र पूछ रहे थे वो वीडियो पूरा लगता है देखते नहीं, वो पूछ रहे थे कि सर मेरा स्टेटस नहीं शो रहा है, आप बोल रहे थे स्टेटस शो हो रहा है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, अभी तक सिर्फ फ्रेश वालों का स्टेटस शो हो रहा है, ना कि रिन्यूअल वालों का। रिन्यूअल वालों का जैसे ही शो होगा मैं आपको वीडियो के थ्रू ज़रूर बता दूंगा, तुरंत अपडेट आपके पास पहुंच जाएगी। बस आप एक काम करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको पता चल जाएगा। तो चलिए मैं फ्रेश वालों को चेक करके दिखाता हूँ, फिर बताएंगे कि आपका फॉर्म डिस्ट्रिक्ट लेवल से वेरीफाई हुआ है, कॉलेज लेवल से वेरीफाई हुआ है, फॉरवर्ड हुआ है कि नहीं हुआ है। तो मैं चेक करने वाला हूँ check scholarship status post matric other than inter का। मैं फ्रेश हूँ तो फ्रेश पर क्लिक करके चेक करूँगा।
तो फ्रेंड्स आप देखिए आपके सामने एक नया इंटरफेस ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पर आप देखिए आपको आवेदन का प्रकार फ्रेश ऑलरेडी फिलअप करके आ जाएगा, पाठ्यक्रम का प्रकार भी आ जाएगा। यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन संख्या, date of birth, password, captcha fill करके सबमिट करना है। तो चलिए हम पहले आपको सारा कुछ फिलअप करके फिर दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं जैसे ही आप सारा कुछ फिलअप करके सबमिट पर क्लिक करेंगे आपका स्टेटस यहाँ पर कुछ इस प्रकार अभी यहाँ पर आपका देखिए ये पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका करेक्शन की डेट ख़त्म हो चुकी है। संस्थान में जमा करने हेतु प्रिंट आवेदन करें, आवेदन प्रिंट करें, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो सिंपली आपको अपना स्टेटस चेक करने के लिए यहाँ पर ऊपर दिखाई दे रहा है आवेदन पत्र की स्थिति जानने के लिए यहाँ पर क्लिक करें ग्रीन कलर में। तो सिंपली आपको इसी पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स आपके सामने देखिए ये आपका scholarship का पूरी तरह से स्टेटस शो होने लगा है। फिलहाल मैं आपको बता दूं ये अभी तक फ्रेश वालों का शो हो रहा है, रिन्यूअल वालों का अभी नहीं शो हो रहा है। जैसे ही रिन्यूअल वालों का स्टेटस शो होगा मैं आपको वीडियो के माध्यम से ज़रूर बताऊंगा, बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। तो यहाँ पर देखिए यहाँ से आपको क्या पता चलेगा, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है आपका। यहाँ पर दिखाई दे रहा है इकतीस तारीख को दसवां महीना दो हज़ार बीस। फाइनल सबमिशन भी दिखाएगा। Status at institute level forward किया जा चुका है, मतलब कॉलेज से आपका स्टेटस फॉर्म फॉरवर्ड किया जा चुका है। Status verification by district welfare officer अभी यहाँ पर ब्लैंक शो हो रहा है। जैसे ही आपका डिस्ट्रिक्ट लेवल से वेरीफाई हो जाएगा तो यहाँ पर आपका शो करने लगेगा और यहाँ पर स्टेटस में क्या-क्या कमी है, क्या-क्या गलतियाँ यहाँ पर आपको शो करेगी। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं कि आपका फॉर्म, आपका स्टेटस कॉलेज लेवल से फॉरवर्ड हुआ है या नहीं, डिस्ट्रिक्ट लेवल से वेरीफाई हुआ है कि नहीं हुआ। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिए, FataFat से दोस्तों में शेयर करिए और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं किसी और एक नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.